नमस्कार तो आज हम बात करेंगे बायर्न म्यूनिख का जो महाराष्ट्र का पूरा हमारे india में, क्योंकि ये चीज जो है मार्केट में एकदम नई है। देखिए, अगर आप थोड़ा सा पास्ट में जाएंगे तो आप ऑलरेडी बायर्न म्यूनिख के कुछ इवेंट्स हमारे india में वो देख चुके हैं, लेकिन ये वाला जो इवेंट है ना पहले से थोड़ा सा अलग है, और कैसे अलग और कितना इसका इंपैक्ट आने वाला है उसके बारे में थोड़ा सा डिटेल में बात करते हैं। तो देखिए, बायर्न म्यूनिख का जो महाराष्ट्र कप है ये कोई प्राइवेट सेक्टर ऑर्गेनाइज नहीं कर रहा है, ये महाराष्ट्र की गवर्नमेंट जो है बायर्न म्यूनिख के साथ मिलकर ऑर्गेनाइज कर रही है। और ये जो टूर्नामेंट है अंडर फोर्टीन एज वालों के लिए है, और ये केवल महाराष्ट्र के जो प्लेयर्स है, महाराष्ट्र के जो स्टूडेंट्स हैं उनके लिए ही है। और इसमें सबसे अच्छी बात यह कि इसमें मौका केवल सिटी के लोगों को नहीं बल्कि गांव के लोगों को भी दिया जा रहा है, क्योंकि इसमें सबसे पहले डिस्ट्रिक्ट लेवल हो रहा है जो कि ऑलरेडी चालू हो चुका है आठ फरवरी से। तो पहले डिस्ट्रिक्ट लेवल होगा, उसके बाद डिविजनल लेवल होगा, और सबसे अंत में इसका जो फाइनल टूर्नामेंट होगा जो स्टेट लेवल का रहेगा वो सात मार्च से नौ मार्च तक खेला जाएगा। और देखिए, इस टूर्नामेंट के लिए जो महाराष्ट्र गवर्नमेंट है वो ज्यादा से ज्यादा स्कूल्स को टारगेट करे, क्योंकि उनको ज्यादा से ज्यादा बच्चों तक football पहुंचाना है। और इस टूर्नामेंट का आप थोड़ा सा football की अवेयरनेस बढ़ाने के हिसाब से भी देख सकते हैं। इस टूर्नामेंट के द्वारा जो महाराष्ट्र गवर्नमेंट है लगभग पांच हजार स्कूल्स को टारगेट कर रही है, और इन पांच हजार स्कूल्स के लगभग एक लाख बच्चों को टारगेट कर रही है। तो जो महाराष्ट्र गवर्नमेंट वो अपील भी कर रही है कि ज्यादा से ज्यादा जो स्कूल्स है वो इसमें पार्टिसिपेट करें, ताकि जितने भी अंडर फोर्टीन एज ग्रुप के स्टूडेंट्स होते हैं उनको इसमें खेलने का मौका मिल पाए। और देखिए, इस टूर्नामेंट का सबसे बड़ा बेनिफिट क्या है, जो कि एक पॉइंट ऑफ अट्रैक्शन भी है, जिसके लिए सभी लोग इसमें आना भी चाहेंगे, जो कि एक जरिया है जिससे ज्यादा से ज्यादा प्लेयर्स को इसमें खेलने के लिए अट्रैक्ट किया जा सकता है। और वो ये है कि इसमें जो टॉप ट्वेंटी प्लेयर्स रहेंगे आखिरी फाइनल टूर्नामेंट में, वो जाएंगे Germany और वहां पर एफसी बायर्न म्यूनिख के साथ ट्रेनिंग करेंगे। तो यही कारण है कि इसमें ज्यादा से ज्यादा प्लेयर्स भाग लेना चाहेंगे और खेलना चाहेंगे, क्योंकि आपको जो है गवर्नमेंट की साइड से बायर्न म्यूनिख जाने का मौका मिल सकता है। तो इससे पहले भी आप देख सकते हैं कि india में ऑलरेडी एफसी बायर्न म्यूनिख के जो इवेंट्स है वो हो चुके हैं, जिसमें कि सबसे बड़ा आप अगर बोलेंगे तो india आई थी एफसी बायर्न म्यूनिख की सीनियर टीम और हमारे india टीम के अगेंस्ट खेली थी, और वो बाईचुंग भूटिया का फेयरवेल मैच भी था। और इसके अलावा अगर आप देखेंगे तो पहले एफसी बायर्न यूथ कप होता था, जिसका टूर्नामेंट हमारे india में भी होता था, और फिर बाद में फाइनल india टीम बनकर Germany जाती थी और वहां पर एफसी बायर्न यूथ कप में खेलती थी। और इन सबके अलावा बजाज अलायंस जो था वो भी एक कैंप लगाता था, जिसके अंडर वो यूथ फुटबॉलर्स की स्काउटिंग करते थे और तीन चार प्लेयर्स को वो Germany भेजते थे और बायर्न म्यूनिख के साथ ट्रेनिंग करवाते थे। तो देखिए, अभी कुछ फैंस है जिनके दिमाग में एक चीज आ सकती है कि इन सब चीजों की जरूरत क्या है, ऐसा कुछ टाइम के लिए बायर्न म्यूनिख भेजना, इससे कौन से बड़े प्लेयर्स डेवलप हो जाएंगे, ऐसी बहुत सारी चीजें आपके मन में आ सकती है। तो मैं आपके मन में जो शंकाएं चल रही होंगी उनको बिल्कुल हटाना चाहूंगा और बताऊंगा आपको कि क्यों ये सब चीजें होना इंपॉर्टेंट है। देखिए, सबसे पहले तो अंडर फोर्टीन एज ग्रुप का टूर्नामेंट है, जहां पर आपको पोटेंशियल प्लेयर्स है वो मिल सकते हैं। तो महाराष्ट्र गवर्नमेंट जो अंडर फोर्टीन के सभी प्लेयर्स को अट्रैक्ट कर रही है कि इस टूर्नामेंट में पार्टिसिपेट करें, और उन्होंने इसमें टैग लगा दी एफसी बायर्न म्यूनिख का और बीस प्लेयर्स को ट्रेनिंग के लिए भेजने का, जिसकी वजह से जो बहुत सारे बच्चे हैं वो football से इंट्रोड्यूस किए जाएंगे, बहुत सारे बच्चे football में इंटरेस्ट अपना शो करना चालू करेंगे। तो सबसे पहली बात तो यही होगी कि एफसी बायर्न म्यूनिख का टैग लगाकर पूरे महाराष्ट्र में football की अवेयरनेस अच्छे से फैलाई जा सकती है। फिर इसमें दूसरी बात यह आती है कि अंडर फोर्टीन एज ग्रुप के प्लेयर्स को आप Germany भेजते हैं एक्सपोजर टूर्स के लिए। तो आप सोचिए अंडर फोर्टीन एज ग्रुप का एक प्लेयर है, उसको इस यंग एज में इतना अच्छा एक्सपोजर अगर मिल जाए तो उसका कॉन्फिडेंस लेवल कितना बढ़ सकता है और उस बच्चे का पोटेंशियल लेवल भी बहुत आगे चला जाएगा। और देखिए, अगर आप इसका एग्जाम्पल लेना चाहे तो अनिकेत जाधव, पराग श्रीवास जो आप देख सकते हैं isl में खेल रहे हैं, ये दोनों भी एक्सपोजर के लिए Germany जा चुके हैं एफसी बायर्न म्यूनिख के इवेंट के थ्रू। तो यंग एज में इतने बड़े क्लब में एक्सपोजर मिलना किसी भी प्लेयर के लिए बहुत अच्छी बात होती है। और इसमें सबसे अच्छी तारीफ की बात है कि महाराष्ट्र गवर्नमेंट की आपको तारीफ करना चाहिए कि देखिए इतना बड़ा फैसला उन्होंने लिया है बायर्न म्यूनिख जैसे क्लब के साथ टाइप करके वो लोग जो है पूरे महाराष्ट्र में football की अवेयरनेस फैला रहे हैं, बच्चों को एक प्लेटफॉर्म दे रहे हैं और साथ ही साथ 20 प्लेयर्स को अपॉर्चुनिटी भी दे रहे हैं कि वो जाकर बायर्न म्यूनिख में ट्रेनिंग कर सकते हैं। तो सोचिए कितना बड़ा स्टेज वो दे रहे हैं वहाँ के प्लेयर्स को। तो यहाँ से कुछ ना कुछ सीखने वाली बात जो अदर स्टेट के स्पोर्ट्स डिपार्टमेंट है उनको जरूर है कि जब महाराष्ट्र की गवर्नमेंट football की अवेयरनेस फैलाने के लिए कितना बड़ा कदम ले सकती है बायर्न म्यूनिख के साथ मिलकर, तो क्या अदर स्टेट में कुछ ना कुछ छोटे कदम नहीं लिए जा सकते? बिल्कुल लिए जा सकते। देखिए जब गवर्नमेंट वहां पर इतना पैसा इन्वेस्ट करने को रेडी है तो छोटे स्तर पर भी अगर आप देखेंगे कि छोटा मोटा टूर्नामेंट ही करा दिया जाए जिससे कि थोड़ी football की अवेयरनेस पूरे स्टेट में फैल जाए, तो बहुत बड़ी बात हो जाएगी यंग प्लेयर्स के लिए। तो देखिए जैसे कि महाराष्ट्र गवर्नमेंट ने बायर्न म्यूनिख के साथ टाइप कर लिया तो बहुत बड़ा नाम हो जाता है वो। तो जैसे मध्य प्रदेश, छत्तीसगढ़ या अदर जहाँ पे football उतना अभी बड़ा नहीं है, तो वो लोग क्या कर सकते हैं कि isl क्लब से टाइप कर लीजिए, isl क्लब के साथ मिलकर ऐसे टूर्नामेंट ऑर्गेनाइज कर लीजिए और जो बाद में टॉप ट्वेंटी प्लेयर्स बचेंगे उनको आप ऐसे क्लब्स में उनकी जो यूथ टीम्स है उनके अगेंस्ट ट्रेनिंग के लिए भेज दीजिए। तो देखिए कितना एक्सपोजर मिलेगा, है ना, किसी बच्चे को मध्य प्रदेश में, छत्तीसगढ़ में आप अगर उनको एक ऐसा टूर्नामेंट खिलाएंगे जिसमें कि टॉप ट्वेंटी प्लेयर्स बेंगलुरु एफसी के साथ, एटी के मोहन बागान के साथ, केरला ब्लास्टर्स के साथ, ऐसे क्लब्स में उनको ट्रेन होने को मिलेगा गवर्नमेंट के साइड से। देखिए बच्चे कितना इंटरेस्ट दिखाएंगे football खेलने के लिए, क्योंकि उनके सामने जो है गोल रहेगा कि हाँ हम अगर टॉप ट्वेंटी में आते हैं तो हम केरला ब्लास्टर्स में जाएंगे या बेंगलुरु एफसी के साथ ट्रेनिंग करने जाएंगे। तो ये जब चीज़ आप दोगे तो सामने वाला इंटरेस्ट दिखाएगा, क्योंकि आपको एक बड़ा स्टेज तो दिखाना पड़ेगा कि हाँ इसको खेलकर आप यहाँ पहुंच सकते हैं। ऐसा कुछ आप दिखाएंगे तो प्लेयर्स, पेरेंट्स और स्कूल्स सभी लोग इसमें इंटरेस्ट दिखाएंगे और ज़्यादा से ज़्यादा पार्टिसिपेट हम जो करवाना चाह रहे हैं कि बच्चे ज़्यादा से ज़्यादा जुड़े, हमारा जो विजन भी कह रहा है aiff का, तो वो सब चीज़ें पॉसिबल हो पाएगी। तो बाकी देखिए तो स्टेट गवर्नमेंट के अपने अपने फैसले होते हैं, जैसे महाराष्ट्र गवर्नमेंट को लगा कि ऐसा कुछ करना चाहिए तो वो कर रहे हैं, बाकी सबको लग रहा है कि नहीं सोना चाहिए तो सो रहे हैं, तो ऐसा कुछ है। तो बाकी आप बताइए कि जो महाराष्ट्र में ये कप हो रहा है बायर्न म्यूनिख का, इसको लेकर आप क्या कहना चाहेंगे? अगर आप महाराष्ट्र से तो क्या आप इसका इन्फ्लुएंस देख पा रहे हैं, क्या बच्चे इसमें इंटरेस्ट दिखा रहे हैं? जो भी आपको लग रहा है, जो भी आप देख पा रहे हैं, जो भी आप महसूस कर रहे हैं, जरूर आप कमेंट में लिख के बताइएगा। तो क्या अदर स्टेट को भी इस तरीके की टूर्नामेंट ऑर्गेनाइज करना चाहिए, मतलब इतने बड़े लेवल के नहीं लेकिन ileague या isl के क्लब जो होते हैं उनसे टाइप करके किया जा सकता है। तो इस पर भी आपके जो विचार है जरूर आप कमेंट में लिख के बताइएगा और इसी तरह भारतीय football को सपोर्ट करते रहिए। बहुत बहुत शुक्रिया वीडियो देखने के लिए। जय हिंद, जय भारत।